भारत माता की भारत माता की मुझे ख्षबा करना मुझे आज आसाम तक पहुँचना है पांच रेलिया करनी है और इसलिए मैं सारे प्रोटोकल छोड़ करके यहां पहुँच गया विश्व विख्यात ज्यान और मोख्ष के पवित्र नगरी गयाजी के हम प्रणाम करहें भगवान विश्णों भगवान बुद्ध के इत तपस्तनी के हम नमन करिये यह वो धर्ती है जिसने मगत का एश्वर्य देखा है जिसने बिहार का वईभव देखा है संयोग से आज जब मैं गया जी आया हूँ तो नवरात्री भी है और आज ही समराट अशोग की जैनती भी है भाई और भेनों सद्यों बाद आज एक बार फिर भारत और बिहार अपने उस प्राचिन गवरव को लोटाने के लिए आगे बढ़ रहा है ये चुनाव विख्षिद भारत विख्षिद बिहार के उसी संकल्प का चुनाव है गया की धर्ति पर उम्डा ये जन सहलाब ये अपार जन समर्थान आपका ये उत्सा साफ बता रहा है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार चार जून चार जून गया और मैं अभी यहां जब आ रहा था है एरपोर्ट से लोग पैदल यहां तक पहुंच लेक लिए चल रहे हैं हो सकता है मेरा भार्षान पूरा होने तक वो पहुंच पाएंगे के नहीं बहुत बड़ी मात्रा में लोग हाथ में जन्दे लेकर के चल रहे हैं ये प्यार ये आशिरवाद मैं कभी भी भूल नहीं सकता हूँ गया और आउरंगबाद ने आज गोशना कर दी है कल मैं तमिलनाडू में था जो बात मैं तमिलनाडू में सुन रहा था परसो में करनाटका में था जो बात मैं करनाटका में सुन रहा था वो आज मैं गया और आउरंगबाद में सुन रहा हूँ फिर एक बार फिर एक बार साथियों अभी दो दिन पहले बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है ऐसा पहली बार है जब किसी पार्टी के संकल्प पत्र को गारंटी कार्ड बोला जा रहा है क्योंकि दस वर्सों में सब ने देखा है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरी होने की गारंटी साथियों मोदी गरीब गर से निकल कर आप सब के आशिरवात से यहां तक पहुचा है यह आपका उच्छा यह आपका उमांग यह प्यार मेरे सरांखों पर मैं आपका यह प्यार जीवन भार मेरे कानों में गूंता रहेगा अगर मैं आप इजाज़त दें तो आगे बोलना शुरू करो यह उर्जा बचाए रखिये चार जून को भी जरुद पड़ेगी साथियों आपके आशिरवात से आपने मुझे सेवा करने का आउसर दिया मोदी को देश के सम्विधान ने ये पद दिया है डॉक्टर राजेंद्र बाबो और बाबा साब अम्बेड कर उनका दिया हुआ ये सम्विधान न होता तो कभी ऐसे पिछडे परिवाल में पैदा हुआ गरीब का बेटा देश का प्रधानमंति नहीं बन सकता था भायवानों हमारा देश दिवीदताओं से भरा हुआ है अने आप बैठिये में प्लीच आप जड़ा ज्यादा कर रहे हैं बैठिये हमारा देश बिवीदताओं से भरा हुआ देश है अनेक भाशाएं अनेक बोलियां अनेक रिती रिवाच अनेक परमपराएं अनेक प्रकार के पहनाव अनेक प्रकार की जीवन शैलियां अनेक प्रकार के खान पान एक प्रकार से हमारा देश बिवीदताओं से भरा हुआ देश है बैबिद्ध से भरा हुआ देश है और हर प्रकार की मत मान्यता वाला देश है हर प्रकार के पत संप्रजाय वाला देश है ऐसे मैं देश के उजवल भविश्य को चलाने के लिए नियमों के अंतरगत आगे भणाने के लिए हमारे पास एक ही पवित्र व्यवस्ता हमारा संविधान है हमारा संविधान हम सब के लिए एक पवित्र है संविधान निर्माताओं का सपना था कि भारत सम्रुद्ध बने लेकिन दसकों तक देश पर राज करने वाली कॉंग्रेस ने मोग का गमा दिया देश का समय गमा दिया पचीश करोर देश वाचियों को गरीबी से बहार निकाला है आपके सेवक ने मोदी ने दसकों तक गरीबों को रोटी मकान के सपने दिखाए कॉंग्रेस और उसके साथियों ने चार करोर गरीबों को पक्के मकान दिये एंडिय सरकार ने हमारे साथी जीतनराम मांजी जी भी यहां बैठे हैं वो साक्ची है कि कैसे दलीत वंचीत पिछडा के नाम पर कॉंग्रेस और आरजेडी ने आरजेडी ने सरफ अपना राजनितिक स्वार्थ साथा दलीतों वंचीतों पिछडों को अधिकार और सम्मान पूर्ण जीवान एंडिय ने दिया है साथियों अब अगले पांच बरसों के लिए मोदी का गरंटी कार्ड अपडेट हो गया है गरीबों के लिए तीन करोड पक्के घर बनाए जाएंगे ये मोदी की गारंटी है गरीबों को अगले पांच साल तक मुप्त राशन मिलेगा ये मोदी की गारंटी है सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर को पांच लाख रुपिय तक का मुप्त रिलाज मिलेगा ये मोदी की गारंटी है किसान सम्मान निधी आगे भी जारी रहेगी ये मोदी की गारंटी है बीजेपी के संकल्प पत्र में समाज के हर वर्ग हर छेत्र के लिए विकास का ठोस रोड मैप बनाया गया है यहाँ डोवी छेत्र की तस्वीर भी आउद्यों की कोरिडोर से बदलने वाली है इससे यहाँ के युवाओं को रोजगार के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा साथियों बीते दस साल में देश में एक ऐसी क्रांती आई है जिसकी उतनी चर्चान नहीं होती यह क्रांती देश के महिला स्वयम सहायता समोधवारा की गई है पिछले दस साल में करोड महिला आए सेल फेल गुप से जुड़ी है बिहार में भी सवा करोड बहने इस मुहिम से जुड़ी है अरे हमारे गया जी में भी सवा पांच लाक बहने इन समोधवारा की जुड़ी है जब कॉंग्रेस की सरकार थी इसी प्रयाद से अकेले बिहार में बारा लाग से जादा महिलाएं लखपती दीदी बनी है अब मोधी ने देश की तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने का अभियान शुरू किया है इसका बहुत बड़ा लाब बिहार की महिलाओं को होगा साथियों हमारे एजंड में विकास भी है और विरासत भी है यहां नार्थ कोयल प्रोजेक्ट कितने लंबे अर्शे से लटका हुआ था यह आप भी जानते हैं यह एंडिये सरकार है जो इसे पट्री पर लाई है इस प्रोजेक्ट के पुरा होने से गया और औरंगाबाद के किसानों को सींचाई की बहुत बड़ी सुविधा मिलेगी हमारी ही सरकार में प्रसाद योजना के तहत देश के बारा प्राचीन अहित्यासिक दरोरों में गया जी को भी शामिल किया गया गया पित्रू स्राजस्थल है यहां बगवान बुद्ध को बुद्धत्व की प्राप्ति हुई थी वैसे कम लोगों को पता है कि गुजरात में भी पाटन जीले में सिद्धपूर को मात्रू साद सल माना जाता है इसे मात्रू गया भी कहते हैं जहसे यहां पित्रू गया है गुजरात के सिद्धपूर में मात्रू गया है हमारी सरकार इन सभी स्थलों के विकास के लिए प्रतिबद्ध है अभी बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में भी कहा है कि वो भारत की विरासत को वर्ल हेरिटेज मेपर लेकर जाएगी हमारे गयाजी को भी हम उस उन्चाई पर ले जाना चाहते हैं और इसे बड़ी संख्या में ग्लोबल टूरिस भारत आएंगे और इसका अलाब इन सभी खेत्रों को होगा साथियों आकांची जिला कारकम के तहत गया का तेजी से विकास सुनिश्चित किया गया है अम्रुत स्टेशन योजना के तहत गया स्टेशन का काया कल्प किया जा रहा है विकास का एश्केल विकास की ये रफ्तार इतने सारे काम हुए आपके उत्सा में भी नजर आ रहा है कि मोदी सरकार ने कितने काम किये हैं लेकिन साथियों मैं जो संकल्प लेकर के चला हूं मैं जो सपने देखता हूं और दुनिया में भारत का जो स्थान मेरे मन में है उस हिसाब से तो इतना सारा करने के बाद भी मैं तो यही कहता हूं ये तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी तो मुझे देश के लिए बहुत कुछ करना है बिहार के लिए बहुत कुछ करना है साथियों बिहार के लोग जानते हैं ये चुनाव दल का नहीं देश का चुनाव है आज एक और देश की संस्कृति पर गर्व करने वाले हम लोग है तो दूसरी और हमारी आस्ता को निचा दिखाने वाले लोग है कल राम नौमी का पावन पर्व है कल राम लोग है कल राम नौमी का पावन पर्व है सूर्य की किरणे कल अयोध्या में राम लला के मस्तक का विशेश अभिशेक करेंगी लेकिन गमंडिया गडवंदन के लोगों को राम मंदिर से भी परेशानी है जो लोग कभी भगवान राम के अस्तित्व पर सवाल उठाते थे वो आज राम मंदिर पर कैसी कैसी भाषा बोल रहे हैं एक समुदाय के तुष्टे करन के लिए इन लोगों ने प्रान प्रतिष्टा कारकम का निमंत्रान ठुकरा दिया यह हमारे देश के सांस्कार नहीं है यह हमारे देश की परंपरा नहीं है इस गमन्या गडवन्दन के एक नेता कॉंग्रेस के उराज तो खुले आम कहते हैं कि वो हिंदु धर्म की शक्ति का विनास कर देंगे आज नवरात्री का पावन परव है हम शक्ति के उपासक है क्या है इस शक्ति का विनास कोई कर सकता है क्या यह शक्ति का विनास कोई कर सकता है क्या और जो शक्ति का मिनास करने निकले हैं, उनका क्या होगा, उनका क्या होगा, साथियों, ये ऐसा कुनबा भी इखटा हुआ है, भाती भाती के उनके साथी, उनके एक दूसरे साथी वो कहते है, ये हमारा जो सनातन है न, ये सनातन तो वो डेंगु मेलेरिया कहते हैं, क्या ये सनातन का अपमान है नहीं है, आपको मानना न मानना आपकी भर्जी, आप पर कोई प्रतिमन नहीं है, लेकिन उसको डेंगु मेलेरिया कहना, ये सनातन का अपमान है नहीं है, हमारे रुशियों मुनियों का अप्मान हैग नहीं है हमारे पुर्वजों का अप्मान हैग नहीं है आप मुझे बताइए ये लोग क्या एक भी सीट जीतने के योग्य है क्या इनको सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए पूरे बिहार में से एक-एक को साप करना चेक नहीं करना चाहिए साथियों गमंडिया एलाइंस के पास न कोई वीजन है न कोई विश्वास है ये लोग जब वोट मांगने जाते हैं तो भी नितिश जी के कामों पर वोट मांगते हैं ये लोग क्यों नितिश जी के कामों का केंद्र सरकार के कामों का क्रेडिट खाते हैं वो पूरा बिहार जानता है आरजेडी ने भी इतने वर्चों तक बिहार पर राज किया है लेकिन इनकी हिम्मत नहीं है कि अपनी सरकारों ने क्या काम किये उसकी चर्चा कर ले बिहार में जंगल राज का सबसे बड़ा चहरा RJD है बिहार में परस्टाअचार का दूसरा नाम RJD बिहार की बरबादी की सबसे बड़ी गुनेगार चारा गोटा लेके नाम पर वोट माँखने वाले क्योंकि उस पर तो अदालत से चारा चोरी की है गरीबों को लूटा है अदालत ने मौर लगा दिये भई साथियों आरजेडी ने बिहार को केवल दो ही चीजे दी है एक जंगल राज दूसरा प्रश्टाचार इनी का दौर था जब बिहार में अपहराण और फिरोती एक उद्योग बन गया था हमारी बेहन बेटियां घर से बहार नहीं निकल पाती थी हमारे गया जैसे इलाके नक्सली हिंसा की आग में जलते रहते थे जो जगा भगवान बुद्ध के नाम से जुड़ी हो वहां नक्सली गोलियां चलती हो ये हालत करके छोड़ दिया था आज जैड़ी ने बिहार के कितने ही परिवारों को बिहार चोड़कर जाने पर मजबूर कर दिया था साथियों आज लूट का वही खेल ये लोग देश के साथ खेलना चाहते हैं ये प्रस्टाचार पर कारवाई करता हूं तो ये लोग मोदी के खिलाब लाममंदी करते हैं मैं कहता हूं प्रस्टाचार हताओ तो ये कहते हैं प्रस्टाचारी बचाओ इन्हें लगता है कि बिहार के लोग बिहार के युवा इनकी बातों में आ जाएंगे स्मार्ट फॉन के जमाने में बिहार के युवा हमारे स्मार्ट युवा कभी चंगल राजवालों के साथ नहीं जाएंगे आप मुझे पताएए आप सम मुबाइल रखते हैं नहीं रखते हैं क्या लाल टेंड से मुबाइल चार्ज होगा क्या और ना लाल टेंड से मोबाइल भी चार्ज हो सकता है क्या यह लाल टेंड के जमाने वाले लोग आपको आथुनी क्यूग में नहीं जाने देंगे दोस्तों कि यार जेडी का राज होता तो आपके मोबाइल की बैटरी भी चार्ज नहीं हो पाती है साथियों पूरी दुनिया में इस समय स्तिर्ता है देश को आज एक मजबूत और बड़े फैसले लेदे वाली सरकार की जर्रोत है और इसके लिए NDA की गया लोग सवाशिट से हमारे वरिष्ण नेता जितन राम माजी जी और अरंगबाद से मेरे साथी सुसिल कुमार चीन जी को विजय जरूर कर बनाईगे जितन राम माजी जी बिहार में दलित समाज का चेहरा है सुसिल जी बीजय पी के मेरे वरिष्ण साथी है साथियों जो उत्सा आज में हाँ देख रहा हूँ आपको 19 एप्रिल को इतने ही प्रतन उत्सा से मतदान करना है और बहुम्मत से इनको विजय बनाना है भाईयों बैनों मेरे भाषन की शुरूवात में मैंने संभिधान का जिक्र किया था जो लोग संभिधान को राजनितिक हथ्यार के नाते उप्योग करना चाहते हैं विजरकान खुल करके सुनने पिछले तीन दसक से आपने लोगों को डणाय रखने के लिए लोगों को भैवीत रखने के लिए बाती बाती की विकृत नरेटिव्स विकृत कथाएं प्रतलिक की हैं कभी आप कहते थे कि RSS BJP आएगी तो देश जल जाएगा बच नहीं पाएगा पिछले तीस साल से हमाने एक राज्यों में सरकार चला रहे हैं अटल्टी के समय से हम देश की सत्ता से खथाथ आते जाते रहे हैं लेकिन इस देश को सबसे ज़्यादा शांती का समय हमारे कालखन में मिला है यह लोग कभी कहा करते हैं अगर RSS BJP आए तो लगुमतियों को देश चोड़ करके भागना पड़ेगा आज भी वो आन बान शान के साथ सरकार की सभी योजनाओं का लाब लेकर के गुजारा कर रहे हैं प्रगति कर रहे हैं पहले कहते रहते थे कि लोग पुरान पंथी हैं यह प्रगतिशी लोग नहीं हैं हमने दिखा दिया चंद्रयान पर जाने की ताकत किसमे है वैसे ही अब वो पिछले 25-30 साल से एक पुरानी रेकर्ड हुमा रहे हैं जब भी बीजेपी आगे बढ़ती है तो संविधान का राजनितिक सस्त्र के लिए उप्योग करते हैं और जूट फैलाते हैं संविधान बदल देंगे संविधान बदल देंगे भाईयों बैनों लिखके रखिए मोदी तो क्या बीजेपी तो क्या स्वयम बाबा साब आमबेड कर भी इस संविधान को नहीं बदल सकते हैं और इसलिए जूट बेनाना जूट फैलाना बन करो और भाईयों बैनों इनको पता होना चाहिए इजो संविधान सबाती डॉक्टर राजेंदर बाभू ने त्रुत्व करते थे बाबा साब आमबेड करका दिल दिमाग और कलम उसको शब्दों में डाल रहा था और देश के गन्मान ने लोग अनेक महिनों तक बैठ करके विचार भी मस करके देश की भावनाओं को समझ करके देश की सामाजी परिस्टियों को समझ करके हमारे सम्विधान का निर्माण किया है और जो लोग सनातन को गाली देते हैं न वो भी कान खोल करके सुन लो ये जो सम्विधान इतना महान बना है ये जो सम्विधान हमें देश को आगे ले जाने की ताकत देता है इस सम्विधान को बनाने के लिए जो सम्विधान सभा थी उसमें 80-90% से भी जादा सब के सब सनातनी थे और उन सनातनियों ने इतना उत्तम सम्विधान बनाने में बाबा सावाम बेड़कर का साथ दिया है और इसलिए हकीकत तो ये है कि देश की आजहाती के बाद सम्विधान को राज निति का हत्यार नहीं सम्विधान को सद्धा के रुपे जन्मन में प्रस्थाबित करना चाहिए था और हमारा देश ऐसा है जो रामायन में आस्था रखता है महाभारत में आस्था रखता है गीता में आस्था रखता है वो आज के युग में संविधान के प्रति भी उतनी ही आस्था रगता लेकिन आपने संविधान का राजनीती करण करने की कोशिश की है हमने संविधान के प्रति आस्था पदा करने के लिए लगातार कोशिश की है जब पार्लामेंट में, मैं ये प्रस्ताव लेकर के आया, कि हमने देश में संवेधान दिवस मनाना चाहिए, तब कॉंग्रेज पार्टी के नेता, सिमान खरगेजी ने पार्लामेंट पर उसका विरोध किया था, उन्होंने कहा था, अरे 26 जन्वरी तो है, संवेधान दिवस की क्या जरुवत है, उनको ये समझ नहीं आया, कि भारत के संवेधान के पती, निरंतर सध्धा पैदा करते नेना चाहिए, संउसकार बनना चाहिए, हमने संवेधान दिवस को हर स्कूल में, बच्चों के सामने, संवेधान का पाठ हो, प्रियंबल का पाठ हो, बचन बज़ता आये, इसके लिए प्रारंपरा प्रारंब की है, और आज भी संवेधान दिवस पर सुप्रिम कोड दो दिन का सेमिनार करती है, पार्लामेंट में चर्चा होती है, इतना ही नहीं, संवेधान को 75 साल हो रहे है, संवेधान के 75 साल मनाने का सबसे बड़ा कारकम हमने प्रारंब किया है, इतना ही नहीं, हम चाहते हैं, कि संवेधान सिरफ अदालतों में दलील के लिए काम आये, इतना पूर्ता नहीं है, संवेधान हमारी जीवन को, हमारे संसकारों को, हमारी भावनाओं को नई ताकत देने वाला, संवेधान वो ताकत है, जिसको हमें दिलों तक पहुँचाना है, आपके लिए संवेधान राजनीती का हतकंडा होगा, हमारे लिए संवेधान सद्दा का केंद्र है, हमारे लिए संवेधान आफ्था का केंद्र है, हमारे लिए सम्मिधान आने वाले 2047 के सपनों को पूरा करने का हमारा मार्ग दर्शक है और उसको ले करके हमस्वत आजाज भारत को बिक्सिट भारत की उंचाइड तक ले जाने का संकल्प लेकर के चल रहे और इसलिए भाईयों बैनों भारत के सम्मिधान को इत्रकार से गली महले में ठोकरे मारने वालों लोगों को भारत के सर्चारवज़े जीवन पर कोई जगा नहीं है अगर सामाज एक न्याय लाने की ताकत है तो हमारे समिधान में है बिन साम्रदाय की सच्ची भावना को उदागे करने की ताकत है तो हमारे समिधान में है और हम बड़ी सद्धा के साथ इतना ही नहीं बाबा साब आमबेड करको जो सम्मान हमने दिया है आपको बोलने का अधिकार तक देए बाबा साब आमबेड करके जन्बन से लेकर के जिन पांच महत्व पुर्शान पर बाबा साब के जीवन का टर्निंग पुइंट रहा है उस इसलिए भाईयों बैनों इन लोगों को जानके समझ करके यह जूठी बाते बताने वालों को हमेशा हमेशा के लिए चूप करना बहुत जरूरी है और इस बार आपका वोट हमेशा के लिए उनको चूप कर देगा यह मैं आपको विश्वाद दिलाता भाईयों बैनों यह लोग कहते हैं चार सो पार क्यों मैं बताता हूं चार सो पार क्यों कि देश की जनता ने ताय किया है चार सो पार क्याकि देश की जनता 2047 में हिंदुस्तान को विख्षित देना चाहती है लेकिन साथ साथ एंडिये को चार सो पार दे करके देश को लूटने वाले को ब्रस्टाचारियों को संभिधान के साथ खिलवार करने वालों को सजा देने के लिए भी वो हमें चार सो पार देना चाहते है ये चुनाओ एंडिये को जिताने का भी है ये चुनाओ देश में तबाहि करने की आदत रखने वालों को सजा देने का है और इसलिए हिसाब 400 के पार जाने वाला है बाई यो बैनो 19 अप्रिल को गर्मी कितनी क्यों न हो हमें सुबे सुबे मतदान करना है जादा से जादा मतदान करना है करोगे हमें हर मतदाता को मिलना है मिलोगे हमें हर पोलिंग मुझ जितना है जितोगे कि मेरा एक काम करोगे ya कि जीतन्द अ्माजी का काम निये मेरा आय करोगे हा जाना और लोगों को कहना के मोदी जी आये थे और मोदी जी ने अपना प्रणाम बेजा है मेरा प्रणाम पहुंचा दोगे मेरा प्रणाम पहुंचा दोगे बहुत बहुत धन्यवाद